नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शुक हमेरो तरश्रुवात करते है उत्रप्रदीश कबरों की बांदा सदर सीट से सपाप्रत्याशी मंजला सिंग नहीं नमांकन कराया है मंजला सिंग पूर्व मंत्री स्वर्गिय विवेक सिंग की पत्नी है सपाप्रत्याशी मंजला सिंग नमांकन करने पहुची इस दौरान सपाप्रत्याशी मंजला सिंग ने कहा कि उनको सभी वर्गों का समर्थन मिल रहा है जीत के लिए सपाप्रत्याशी आश्वस्त नजर आ रही है मेरा परिवार है मुझे बिश्वास है कि मैं भारी मतों पर जीतूं हुई क्योंकि मुझे हिंदू मुस्लिम सिख हिसाई सबी वर्गों का पार सहयोग मिरना है और मैं यहीं चेक्टी नौंदा समार्च को जरूर खबर और रहिया से जहापर वीते दिन कोधवाली में पूर्वजला पंचायत अध्यक्ष की ओर से प्रबुद्ध समाज को गालिया देने का एक वीडियो वारल हुआ था जिससे आक्रोशित होकर युवाओ दी जमकर हंगामा किया वहीं चोराहे पर नारे बासी भी की गई प्रबुद्ध समाज को गाली देने के सभी समाज के लोगों में पूर्वजला पंचायत अध्यक्ष के खिलाफ आक्रोश दिखाई दे रहा है इसे मौके पर राजस्व अधिवक्ता एसोसियेशन के अध्यक्ष और अन्यपतादिकारी भी मौजूद रही करने को बात दोंगे खबर अयोधिया से है जहां पर धाम मौनी अमावस्या के मौके पर सरीयो के तट पर आस्था कजन से लाब देखने को मिला श्रद्धालू मौन रहे कर पवितर सरीयो नदी में सनान कर रहे थे आज के दिन सनान और दान का विशेश महत्व है अमावस्य के देन अस्नान और्दान को मुख्य पर वमाना जाता है पौराणिक मानिताओं के नुसार मौनी अमावस्य के देन सभी देवी देवता गंगा में वास्थ करते हैं अयोध्या में चारों तरफ मेला लगा हुआ है सभी श्रद्धालू मेले का भी आनन दले रहे है प्रियाग राज करीब सभी तेर्थों में अस्नान चल रहा है हमारे जुद्ध्याजे में चार बज़े से सभी श्रद्धालू लोगों का अस्नान मेला चालू हो गया है यहां से लोग अशनान करकर के परियागराज के लिए भी जा रहे हैं और परियागराज से अशनान करके लोग यहां अशनान करने के लिए आते हैं यह यही मानता है जो ऐसा करता है उसके मौनो कामना पूर्टी है आज मौनिय मौशा है शबी स्रध्यालियों को चाहिए कि मौ प्रविदायक और सपान नीत्री गजाला लारी ने कहा कि इस सरकार में जंता महेंगाई और बेरोजगारी से जूच रही है सरकार से जंता का विश्वा सखत्म हो चुका है इस बार जंता सरकार को सबक सिखाएगी जब हमारी 2012 से 17 तक सरकार थी तो हॉस्पिटल और 6 पुल बनवाया गया था काफी कुछ हदूरा है लेकिन काफी कुछ हम लोगों ने 2012 से 17 तक हम लों ने काम किया था जैसे कि हॉस्पिटल डो-दो बनवा दिये उसमें अभी तक चानुदा हुस्दा पांक साल गुजल गए इस सरकार ने कुछ भी नहीं किया उसमें और हमने पुल बनवाय तक्वीवन 6 पुल बनवाय एक अधूरा था बाकी 5 पुल बनवाई गया पक्के पुल का निर्माद नड़ी पर उसके लावा तमाम पुल पुलिया बनवाई गया बुजली के बारे में बहुत मैंने सुधार किया एक प्रियारपुर को टाउन एरिया किया गिया है ताकि अच्छा से वहां पर विकास हो सके खबर है महराज गंज से जोहां ग्रामीड चार महिनों से पुल के निर्माड की मांग करें है और उनकी कोई सुनवाइ नहीं की जा रही है जिसे परिशान ग्रामीड ने पुल पर बैनर टांगा और मोटे अक्षरों मिलिखा कि पुल नहीं तो वोत नहीं साथी ग्रामीड ने बैनर के नीचे पहुँच कर शासन और परशासन के विरुधनार बाजी भी की मौ में Central Bar Association के नव निर्वाचित पतादिकारियों ने शपत ली है कि Central Bar Association का परड़ाम आने के बाद नव निर्वाचित पतादिकारियों के शपत ग्रहट सम्हारों का आयोजन किया गया ये आयोजन माउ नियाले परिसर में किया गया है जसमें नव निर्वाचित पतादिकारियों ने अपने काम को इमानदारी और निश्ठा से निभाने की शपत ली है ज़रान कई अधिवक्ता मौजूद रहे सभक लेती है और पूरी तरीके से अपने चार्ज को रहं करती है किसा लगा अथ गवाज会 सान्दार आरे आ था क्या कोसे और है यतना प्यार जतना सम्माना देखताओं ने मुझे दिया तो गया इजबा की जो टीम बनी है बहुंश अशक्त है और सारे लोग आज सॉलम्मी है रास्ते में विवाद में मारपीट भी हुई रास्ते में गाड़ी खड़ी करने को लेकर मारपीट के दौरान गोली चली है को गोली लगने से युबक गंभीर रूप से घाल हो गया है घाल युबक को जिला स्पताल में भरती कराया गया है वहीं डॉक्टरों ने स्थिती को देखते हुए जिला स्पताल से वाराड़ से के लिए रेफर कर दिया है परिजनों की तहरीर पर पुलिस ने दो लोगों को हिरासत में लेकर पूस्ताच की है ये मामला रसरा कोतवाली थाना छेत्र के नगहर गाउं का है कर दो दो पक्षों में जगड़े में एक रख्ती के गोली लगने की सूचना है तो संबन में भी मैं जिला स्पताल आया था बताया कि है कि जो गायल है उसकी कंडिशन स्टेबल है फिर भी हैतियातन बहतर ट्रीप्मेंट है तो इसको यहां से रेफर कर दिया गया है पुक्रुप मामले में जो घायल पक्ष है उनकी तरफ से तहरीर लेकर के मुकदमा पंजी करेद कर अन्या पक्ष के दो लोगों को हिरासत में लेकर के पूछता चाहिए प्रिशनों को खबर मिलते ही सूचना पर पुलिस पहुची और मौके पर पहुची पुलिस ने शो को कब्ज में लेकर पोस्त मौटम के लिए भेज दिया तेज रुफतार का कहर एक बाफर देखने को मिला है यहां युवक की मौके पर ही मौत हो गए फरुखबाद में मेला विवस्थापक के हवा हवाई दावो की पूल खुल रही है कडाके की सर्दी के बावजूद अलाव नहीं जलाई जा रही है मेला राम नगरिया में कल्पवासी ठंड से ठिठोडने को मजबूर है कल्पवासी कूड़ा जला के ठंड से खुद को बचाते दिख रहे है मेला विवस्थापक का दावा अलाव का नहीं है अब यहां पर आज सर्दी है तो आज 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 आग ताप रहें क्या लकड़ी बगएरा पड़ी है खबर लखीमपुर खिरी से है जहां जिम से कसरत करके निकल रही युवक को वैद बालू से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली ने कुचल दिया और युवक की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई आपको बता दे कि ये पूरा मामला सदर कोथवाली के डी सी रोड का है उत्तरप्रदेशी खबरों में फिलहा लेता ही तमाम खबरों के लिए देखते रही है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार